हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपके अपने चैनल vlog Riders में। मैं हूं अयान, मेरे साथ है मेरे पार्टनर सैंकी the cameraman. तो दोस्तों एक बार फिर से हम लोग आ चुके हैं Ranchi के मोराबादी मैदान में और यहाँ पे हो रहा है दोस्तों हॉकी ओलंपिक क्वालिफायर का मैच, जो कि दोस्तों ये चल रहा है जर्मनी और यूएसए के बीच। तो आज दोस्तों फाइनल मैच है, तो देखते हैं दोस्तों कि कौन सी टीम फाइनल जीतती है और क्वालिफायर होती है पेरिस के लिए। और मेरे आसपास देख सकते हैं दोस्तों, हर दिन की तरह आज के दिन भी दोस्तों पूरा स्टेडियम खचाखच भरा हुआ है दोस्तों, जैसा कि मेरे आसपास आप देख सकते हैं।
हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? स्वागत है आपके अपने चैनल vlog Riders में। और आप देख सकते हैं मैं स्टेडियम पहुंच चुका है दोस्तों, और आज है हॉकी ओलंपिक क्वालिफायर का फाइनल मैच। और अभी देख सकते हैं आप टीम अमेरिका और टीम जर्मनी मैदान पे पहुंच चुकी है और आपस में प्रैक्टिस कर रही है दोस्तों। और कुछ ही देर में मैच स्टार्ट होने वाला है, तो बने रहे हमारे चैनल पे और मजा ले इस फाइनल मैच का दोस्तों। और बाकी दिनों की तरह दोस्तों आज भी स्टेडियम खचाखच भरा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। स्टेडियम में एक भी जगह नहीं है दोस्तों। और ये जान पहचान का आदमी मिल गया, देख सकते हैं दोस्तों स्टेडियम बिल्कुल ही भरा हुआ है, जबकि इंडिया का मैच नहीं है फिर भी। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, इससे पहले इंडिया और जापान का मैच हुआ था, जिसमें इंडिया मैच हार चुकी सिर्फ मात्र एक गोल से। तो बहुत दुख की बात है। और इंडिया इस टूर्नामेंट से दोस्तों बाहर हो चुकी है। और अभी फिर से होने वाला है दोस्तों यूएसए वर्सेस जर्मनी के बीच फाइनल मैच। और ये मैच दोस्तों 7:30 बजे स्टार्ट हो जाएगा हमारे एकलव्य स्टेडियम में, तो बने रहे हमारे चैनल पे। और बस कुछ ही देर में दोस्तों मैच स्टार्ट होने वाली है, देख सकते हैं तैयारी हो चुकी है। और ये यूएसए का झंडा लेके और जर्मनी का झंडा लेके मैदान में जा रहे हैं। और ये लोगों में खासा उत्साह दोस्तों आप देख सकते हैं। और अब सारे खिलाड़ी दोस्तों मैदान में जा रहे हैं, आप देख सकते हैं, एक साइड से जर्मनी और एक साइड से यूएसए। और हमारे माननीय नेता खेल मंत्री हफीजुल हसन जी उनके स्वागत के लिए खड़े हैं।
Goals and hockey stars for Germany.
और ये देखिए दोस्तों, अनाउंसमेंट भी हो चुका है दोस्तों, और बहुत ही भव्य स्वागत दोनों टीमों का। और दोनों टीम आपस में हाथ मिलाते हुए, और इसी तरह से अभी दोनों टीमों का राष्ट्रीय गान नेशनल एंथम गाया जाएगा दोस्तों, बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ। और अभी हफीजुल हसन सारे टीम मेंबर से हाथ मिलाएंगे, उसके बाद राष्ट्रीय एंथम होगा। जर्मनी का नेशनल एंथम होने वाला है और लोग काफ़ी रिक्वेस्टफुली खड़े हो गए हैं। मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों, स्टेडियम में सारे लोग बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ खड़े हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और इसके बाद यूएसए का नेशनल एंथम होगा। और अब जो है दोस्तों यूनाइटेड स्टेट का राष्ट्रीय गान गाया जा रहा है, आप देख सकते हैं वहाँ स्क्रीन पे। और अब मैच स्टार्ट होने वाला है दोस्तों, दोनों देश का राष्ट्रीय एंथम बज चुका है और मैच स्टार्ट होने वाला है, आप देख सकते हैं। और काउंटडाउन शुरू हो गया दोस्तों, देख सकते हैं आप, 4 3 2 1 और मैच स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, यूएसए वर्सेस जर्मनी। स्टेडियम में बिल्कुल ही सन्नाटा, क्योंकि इंडिया का मैच हो नहीं रहा है। इंडिया हार चुकी है दोस्तों और इस टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है। लोग काफ़ी निराश हैं, बस केवल मैच देखने के लिए बैठे हुए हैं। ओ मैदान में काफ़ी हल्ला गुल्ला खिलाड़ियों के बीच Germany Vs Usa का ये मैच, फाइनल मैच। 12 मिनट हो चुके हैं दोस्तों, किसी ने भी एक गोल नहीं किया। और ये जर्मनी का अटैक अमेरिका की तरफ, और ये लोगों में काफ़ी उत्साह, और ये जर्मनी ने एक गोल कर दिया दोस्तों यूएसए के खिलाफ, आप देख सकते हैं। और यहाँ बम पड़ाका भी फोड़ा जा रहा है दोस्तों।
लोग है किसके तरफ से?
तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, पहला गोल जर्मनी ने कर दिया है 12 मिनट 7 सेकंड में दोस्तों। बहुत ही अच्छा खेली जर्मनी। और मैच फिर से स्टार्ट हो गया दोस्तों, जर्मनी ने एक गोल कर लिया और अब अमेरिका की बारी।
ये भी काफ़ी टक्कर का मुकाबला है दोस्तों। कल जो मैच हुआ था दोस्तों इंडिया वर्सेस जर्मनी का, वो मुकाबला काफ़ी रोमांचक भरा था और स्टेडियम में काफ़ी उत्साहित थे लोग। आज उस तरह का उत्साह और उस तरह का मज़ा नहीं है, लोग काफ़ी शांत बैठे हुए हैं। लोगों को पता नहीं किसका सपोर्ट करे क्योंकि इंडिया है ही नहीं। फिर भी दोस्तों स्टेडियम फुल है क्योंकि लोग मैच नहीं कुछ और देखने आए हैं। 7 मिनट हो चुका है दोस्तों और अभी तक यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया, जबकि जर्मनी ने एक गोल 12 मिनट होते ही कर दिया था। और काफ़ी अटैक करके जर्मनी खेल रही है दोस्तों। अमेरिका थोड़ा कमज़ोर पड़ रही है जैसा कि आप देख रहे हैं। और आज थोड़ी बहुत कोहरा के कारण आप लोगों को वहाँ पे दिखाई शायद ना दे। और रेफरी का इशारा, और इस बार अमेरिका अटैक करते हुए आप देख सकते हैं दोस्तों। और ये अमेरिका बच गया, जर्मनी ने गोल बचा लिया दोस्तों। अच्छा अटैक अमेरिका के तरफ से और यूएसए आपसी मेलजोल के साथ आगे बढ़ती हुई। और ये देख सकते हैं, ओह नो, बहुत दूर से ही मार रही है दोस्तों और गोल करने की कोशिश कर रही है अमेरिका के खिलाड़ियाँ। ये क्या कर रही है, आपस में खेल रही है। अरे बॉल पास करो। और यहाँ लोग भारत माता की चिल्ला रहे हैं जबकि भारत माता आई ही नहीं आज। और बॉल ग्राउंड के बाहर और जर्मनी को फिर से मिला मौका। फिर से एक बार अमेरिका अटैक करते हुए और जर्मनी का अच्छा डिफेंस।
बहुत अच्छा खेल रही है दोस्तों जर्मनी। और ये देखिए दोस्तों जर्मनी फिर से अटैक कर रही है गोल के लिए। ओ, लगता है पेनल्टी कॉर्नर मिलने वाला है दोस्तों जर्मनी को, और मिल गया दोस्तों। आप देख सकते हैं जर्मनी को अच्छा मौका मिला है दोस्तों, एक गोल और वो कर सकती है और जीत की तरफ बढ़ सकती है दोस्तों। और लोगों में धीरे धीरे खासा उत्साह आ रहा है कल की तरह। जर्मनी पेनल्टी कॉर्नर का फायदा उठाते हुए आप देख सकते हैं। ओ, और यूएसए ने बहुत अच्छा डिफेंस करते हुए जर्मनी को खदेड़ा। बहुत ही अच्छा खेल रही है जर्मनी महिला हॉकी टीम। और ये फिर से एक अटैक की कोशिश नाकाम, रेफरी ने खदेड़ा। दोस्तों फिर से एक बार जर्मनी को पेनल्टी कॉर्नर मिल चुका है दोस्तों, देख सकते हैं आप। और गोल करने का फिर से एक मौका जर्मनी के पास यूएसए के खिलाफ। और ये दो अमेरिका ने गोल बचा लिया दोस्तों, जर्मनी गोल करने से नाकाम रही। दो दो चांस मिलने के बाद भी जर्मनी ने एक भी गोल नहीं किया दोस्तों। अब थोड़ा टक्कर का मुकाबला ये लग रहा है मुझे, क्योंकि दोनों ही टीम काफ़ी मजबूत टीम है और इस टूर्नामेंट में दोनों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी किया था और अदर टीम के मुकाबले। और पहला क्वार्टर ख़त्म होने वाला है दोस्तों, मात्र 1 मिनट बचा है और जर्मनी ने एक गोल कर दिया और यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया दोस्तों। जर्मनी को पेनल्टी कॉर्नर आप देख सकते हैं और इस बार फिर से यूएसए ने बचा लिया और जर्मनी नाकाम रही गोल करने से। तीन तीन पेनल्टी कॉर्नर मिलने के बावजूद जर्मनी ने एक भी गोल नहीं किया दोस्तों, काफ़ी निराशाजनक बात है ये। और फिर से एक बार जर्मनी का अच्छा डिफेंस दोस्तों, लेकिन नाकाम रही जर्मनी। और इसी के साथ पहला राउंड ख़त्म। और अभी दोस्तों 2 मिनट का रेस्ट टाइम मिला है, उसके बाद सेकंड क्वार्टर टाइम होगा 15 मिनट का। और आपको मैं एक बार बता दूं, जर्मनी ने एक गोल किया है और यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया। तो मैच फिर से स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और इस बार अमेरिका अटैक के मूड में, क्योंकि अमेरिका ने एक भी गोल नहीं किया है दोस्तों।
और देख सकते हैं कई पागल लोग भी यहाँ पे घुस गए हैं और अपना पागलपन दिखा रहे हैं। फिर से एक बार टीम जर्मनी को पेनल्टी कॉर्नर मिला है और यूएसए को काफ़ी चिंता, क्योंकि अगर फिर से एक बार जर्मनी ने एक गोल कर दिया तो ऐसा यूएसए हार की तरफ बढ़ सकती है दोस्तों। और लोग स्टेडियम में अभी भी घुस रहे हैं दोस्तों और मैच का आनंद लेने के लिए। और आप देख सकते हैं पेनल्टी कॉर्नर और ये जर्मनी गोल करने से नाकाम, यूएसए का अच्छा डिफेंस। 4-4 पेनल्टी कॉर्नर मिलने के बावजूद भी जर्मनी ने एक भी गोल नहीं किया दोस्तों। मानना पड़ेगा यूएसए की टीम को, काफ़ी अच्छा डिफेंस कर रही है। और सेकंड क्वार्टर का भी दोस्तों 5 मिनट बीत चुका है, मात्र 10 मिनट बचा है और यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया। और शायद जर्मनी को फिर से दोस्तों पेनल्टी कॉर्नर मिला है और अमेरिका को फिर से पेनल्टी कॉर्नर का सामना करना पड़ रहा है दोस्तों। कॉर्नर के लिए तैयार जर्मनी टीम और ये दोस्तों जर्मनी ने फिर से एक गोल कर दिया यूएसए के खिलाफ। देख सकते हैं 2 गोल हो चुका है जर्मनी का दोस्तों और बम पड़ाका फोड़ा जा रहा है और लोगों में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं जर्मनी की टीम काफ़ी अच्छा खेल रही है यूएसए के खिलाफ। लगता है सेमीफाइनल जर्मनी ही जीत जाएगी दोस्तों। तो बने रहिए हमारे चैनल पर और देखिए Germany versus USA final match Olympic qualifier 2024। और इस बार अमेरिका अटैक के मूड पे। और मैं आपको बता दूं दोस्तों जर्मनी ने 2 गोल कर दिया, हम यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया। और ये सेकेंड राउंड का 9 मिनट बचा हुआ है दोस्तों। काफ़ी रोमांचक मैच जर्मनी और यूएसए के बीच। फिर से एक बार जर्मनी को पेनल्टी कॉर्नर मिला है। कैसी गलती कर रहे हैं यूएसए टीम के बार बार पेनल्टी कॉर्नर जर्मनी को मिल जा रहा है और शायद फिर से एक गोल यूएसए के खिलाफ जर्मनी कर दे दोस्तों। और उसके बाद यूएसए का जीतना काफ़ी मुश्किल हो सकता है दोस्तों ये फाइनल मैच। और छठी पेनल्टी कॉर्नर के लिए जर्मनी तैयार और उसके साथ यूएसए भी। और ये यूएसए ने गोल होने से बचा लिया और शायद फिर से एक बार पेनल्टी कॉर्नर जर्मनी को मिला है दोस्तों। काफ़ी किस्मत वाली जर्मनी, बार बार पेनल्टी कॉर्नर मिल रही है।
और इस बार देखता हूं कि ये गोल कर पाते हैं कि नहीं। ओ, इस बार भी यूएसए ने बहुत अच्छा डिफेंस दिखाया और गोल होने से बचाया। फिर से एक बार दोस्तों पेनल्टी कॉर्नर जर्मनी को मिला है। कुछ समझ में नहीं आ रहा है दोस्तों ये कैसे हो जा रहा है बार बार। और पेनल्टी कॉर्नर पे पेनल्टी कॉर्नर जर्मनी को मिल रहा है, पर गोल करने से नाकाम। और इस बार देखता हूँ कि जर्मनी टीम गोल कर पाती है कि नहीं यूएसए के खिलाफ। और यूएसए ने फिर से बचा लिया गोल होने से। और फिर से एक बार पेनल्टी कॉर्नर मिल चुका है दोस्तों। समझ में कुछ नहीं आ रहा ये हो क्या रहा है दोस्तों। रिप्ले दिखाया जा रहा है और उसके बाद पेनल्टी कॉर्नर दिया जाएगा। ओ, यूएसए का अच्छा डिफेंस, यूएसए ने गोल बचाया। जर्मनी फिर भी अटैक पे अटैक करते जा रही है। कोई फ़ायदा नहीं हुआ पेनल्टी कॉर्नर का दोस्तों, कोई गोल नहीं मिला जर्मनी को। इस बार अटैक के मूड पे अमेरिका दोस्तों, और अमेरिका का एक टीम गिर चुका है मैदान पे। बहुत अच्छा कोशिश किया था अमेरिका ने, पर नाकाम रही। और बॉल अभी जर्मनी के कप्तान लॉरेंस के पास, और आपसी मेलजोल के साथ जर्मनी बढ़ती जा रही है दोस्तों। काफ़ी रुक रुक के खेल रही है यूएसए की टीम दोस्तों, आगे बढ़ ही नहीं रही है। लोगों का कहना है कि आगे बढ़ के खेलेगा तो शायद गोल कर पाए। और फिर से एक बार जर्मनी अटैक करने के मूड में, और फिर से एक बार पेनल्टी कॉर्नर मिल चुका है दोस्तों। आप देख सकते हैं जर्मनी को पेनल्टी कॉर्नर के लिए तैयार जर्मनी की टीम, और उसे रोकने के लिए यूएसए की टीम तैयार है दोस्तों। और सीटे ही बजते ही, और देखता हूँ ये गोल कर पाते हैं कि नहीं। और ये भी गोल नहीं हो पाया दोस्तों जर्मनी के। कई दफ़ा पेनल्टी कॉर्नर मिलने के बाद भी जर्मनी गोल नहीं कर पाई। वैसे जर्मनी ने 2 गोल कर दिया है दोस्तों यूएसए के खिलाफ।
लड़ो मत रे। और इस मैच को देखने के लिए दोस्तों हमारे माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी भी आए हुए हैं और स्टेडियम में बैठे हुए हैं। और इस राउंड का 7 मिनट हो चुका है दोस्तों, यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया और जर्मनी 2 पर है। और मुझे लगता है जर्मनी ये गेम जीत जाएगी। और दोस्तों फोर्थ क्वार्टर राउंड का सिर्फ 3 मिनट बचा हुआ है दोस्तों, और इस बार फिर से जर्मनी को पेनल्टी कॉर्नर मिल गई यूएसए के खिलाफ। और पेनल्टी कॉर्नर का लाभ उठाने के लिए जर्मनी और ये यूएसए की टीम ने अच्छा डिफेंस दिखाते हुए गोल को बचा लिया। और फिर से एक बार पेनल्टी कॉर्नर मिल गया जर्मनी को दोस्तों। रिप्ले देखा जा रहा है उसके बाद, और फिर से एक बार पेनल्टी कॉर्नर जर्मनी टीम को और अच्छा डिफेंस यूएसए का।
हाँ बोले इन पंचों मारा पेनल्टी राउंड। अरे ये रहता ना जापान वाला तो चीन का पीपा बोलता है। एंजल बहुत अच्छा खेल रही है
मात्र 3 मिनट बचा हुआ है दोस्तों इस राउंड का भी, और जर्मनी अटैक पे अटैक करते हुए, और ये मैच भी गया जर्मनी के खाते में।
चहल रही
और इस राउंड का भी दोस्तों 1 मिनट बचा हुआ है और वो भी ख़त्म होने वाला है। और यूएसए ने एक भी गोल नहीं किया और ये मैच जा रही है जर्मनी के खाते में दोस्तों। मैच में बिल्कुल भी मज़ा नहीं दोस्तों, लोग उठ के जा रहे हैं स्टेडियम से बाहर। और ये दोस्तों जर्मनी ने मैच जीत लिया है दोस्तों, देख सकते हैं आप, टाइम अप हो चुका है। जर्मनी 2 गोल और यूएसए 0 पे, और ये मैच इसी के साथ जर्मनी ने जीत लिया। आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही आसान मैच जर्मनी ने जीत लिया यूएसए के खिलाफ। और लोग अब अपने अपने घर की ओर निकल रहे हैं क्योंकि लोग निराश हैं, इंडिया हार चुकी थी इस वजह से। और जर्मनी की टीम काफ़ी खुश है दोस्तों क्योंकि वो जीत ली मैच। आप देख सकते हैं अब स्टेज में, मैदान में तैयारी हो रही है, स्टेज लगाया जा रहा है और इसी के साथ मेडल और प्राइज़ दिया जाएगा विनिंग टीम को।